देखिए, मरुधरा के मिशन पर लगातार भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस सभी प्रमुख दल ताल ठोक रहे हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष jp nadda Udaipur पहुंच रहे हैं, होटल में मौजूद हैं और पदाधिकारियों के साथ संगठनात्मक बैठकों के जरिए एक बार फिर से जीत का मंत्र उनमें फूकेंगे, क्योंकि अब दूसरी सूची भारतीय जनता पार्टी के आने का सभी इंतजार कर रहे हैं। दूसरी सूची से पहले ये बैठक काफी महत्वपूर्ण हो जाती है और बैठक इसलिए भी क्योंकि दो सत्र अलग अलग होंगे। दो सत्रों के भीतर उदयपुर संभाग की दो सत्रों की बैठक में सबसे पहले उदयपुर शहर देहात यानी चित्तौड़गढ़, बाद प्रतापगढ़ के पदाधिकारी इसमें शामिल होंगे और एक बजे डूंगरपुर, राजसमंद और बांसवाड़ा के पदाधिकारियों की ये बैठक होगी। तो कुल मिलाकर के दो सत्र इसमें रखे जाएंगे। तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, पदाधिकारी वहां पर उनके स्वागत के लिए जब पहुंचे, ये तस्वीरें उस समय की और तस्वीरें अलग अलग तीन आप देख रहे हैं। होटल के उस मीटिंग रूम से भी तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं जहां पर सभी पदाधिकारी इस समय मौजूद हैं। प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़ के पदाधिकारी शामिल पहले सत्र की इस संगठनात्मक मीटिंग में। तो मिशन मरुधरा का एक सियासी निचोड़ अगर निकाल कर देखें तो आप ये समझ सकते हैं, क्योंकि राजस्थान के पूरे इस समीकरण में जो चुनावी समीकरण राजस्थान का है उसमें वागड़ की सीट्स पर कितना ज्यादा फोकस हर दल का रहता है और उसके पीछे क्या रीजन है वो कुछ देर पहले मेरे सहयोगी रवि आपको समझा रहे थे। वागड़ और मेवाड़ कितना इंपॉर्टेंट है किसी भी पार्टी के लिए बढ़त बनाने को लेकर। रवि हमारे साथ जुड़ चुके हैं। रवि, हम जिक्र कर रहे थे मेवाड़ और वागड़ के सीटों का। पंद्रह सीटों पर इस समय भारतीय जनता पार्टी काबिज है, दस पर कांग्रेस है और अन्य पर दूसरे दल हैं। लेकिन सेंधमारी की अपना आपने यहाँ पर जिक्र किया था कि भारतीय जनता पार्टी ने उस कांग्रेस के परंपरागत वोट बैंक में सेंधमारी की थी और कहीं ना कहीं अब मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की जो जनकल्याणकारी योजना है उसके जरिए फिर से इस नए गढ़ में सेंधमारी ना हो जाए, इसलिए भारतीय जनता पार्टी भी मेक श्योर कर रही है कि अब जो एक बढ़त बनाई है उसको मेंटेन कैसे रखा जाए और इसीलिए फोकस पर मेवाड़ वागड़। रवि, क्या कहेंगे?
बिल्कुल, देखिए फोकस में हमेशा से मेवाड़ बागड़ रहा है, आदिवासी इलाका है और यहाँ का जो वोट बैंक है वो परंपरागत वोट बैंक, जैसा आप बता भी रहे हैं, हम लोग चर्चा भी कर रहे थे कि कभी कांग्रेस का हुआ करता था, लेकिन भाजपा ने सेंधमारी की, भाजपा ने अपना इस इलाके में प्रभाव जमाया और उसकी बदौलत हर बार अलग अलग सरकारों में अलग अलग बार भाजपा ने भी यहाँ पर आदिवासी वोट बैंक को अपने कब्जे में करने की जो कोशिश थी उसमें सफलता भी हासिल की। और यही वजह है कि इस इस इलाके से, चूंकि इस इलाके की अगर आप भौगोलिक स्थितियों को समझेंगे तो उदयपुर के उदयपुर का जो ये इलाका है, उदयपुर संभाग का, ये एक तरफ गुजरात से और दूसरी तरफ मध्य प्रदेश से लगा हुआ है। तो ये जो इलाके की जो आदिवासी जो सीटें हैं वो हमेशा से दोनों ही प्रमुख दलों के लिए एक तरीके से आकर्षण का केंद्र रही हैं। और इस बार जब चुनाव आसन्न है तो मध्य प्रदेश को और Rajasthan को इस के बीच के इस जो इलाका है उसको साधने की पूरी कोशिश भाजपा खेमे की ओर से की जा रही है। और सबसे भी अलग, चूंकि यहाँ पर आकर जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं वो फीडबैक लेंगे। जिस तरीके से हम लोगों ने यहाँ जो इस कार्यक्रम में फीडबैक कार्यक्रम में जो लोग आए हुए हैं, जो पदाधिकारी आए हुए हैं, उनसे हमने बात भी की थी कि किस तरीके से पिछले कुछ महीनों में उन्होंने जो काम किया है इस इलाके में, उस इलाके में काम का क्या निष्कर्ष निकला है, कितना सफलता हाथ लग पाई है, उन सभी चीज़ों से राष्ट्रीय अध्यक्ष को अवगत कराया जाएगा। और इसके अलावा जो आगामी रणनीति है उस पर चर्चा होगी। और सबसे बड़ी बात यही है कि किसी भी सूरत में पार्टी जो प्रत्याशी है, जिनको पार्टी नियत करती है, उन्हें उनकी जीत सुनिश्चित हो और उसके लिए हर कार्यकर्ता जो है पुरजोर कोशिश करे, पूरी कर्मठता के साथ में इस काम में जुट जाए, क्योंकि अब समय बहुत कम है, चुनाव नजदीक है और ऐसे में किसी भी तरह की।
बिल्कुल रवि, आपको रोक एक बार फिर से आपको उदयपुर लिए चलते हैं। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष jp nadda Udaipur में इस समय मौजूद हैं संगठनात्मक बैठकों के लिए और तस्वीरें दिखा रहे हैं क्योंकि जिस हॉल में बैठक होने वाली है वहां पर पहुंच गए हैं कार्यकर्ताओं को संबोधित करने के लिए। और पहुंचकर सबसे पहले कार्यकर्ताओं के समक्ष मैसेज तो देंगे ही, लेकिन मैसेज देने के साथ साथ एक बार फिर से उनमें जीत का जोश और बिगुल बजाने की कोशिश चुनावों की अपनी ओर से करने वाले हैं, क्योंकि संगठनात्मक बैठक, संगठनात्मक मजबूती मजबूती और मजबूती के साथ साथ ये चीज भी जानना कि जो विरोध हो रहा है उसके स्वर इतने ऊंचे ना हो जाएं जिस वजह से उनके वो स्वर दब जाएं जिसमें वो वर्तमान सरकार की नाकामियों को गिना रहे हैं। लेकिन अब क्योंकि देखिए ये इस चीज में कोई दोहराई नहीं है और चीज से इनकार नहीं किया जा सकता कि जो ये तिगड़ी है प्रधानमंत्री narendra modi की, amit shah की और jp nadda की, वाकई में काफी स्ट्रैटेजिक चीजों के साथ में उनके इर्द गिर्द उनकी जो दूरदृष्टि है वो बहुत ज्यादा तीव्र है और कहीं ना कहीं इस चीज को भी पहले भांप लिया होगा कि अगर इस तरह की परिस्थितियां बनती है तो फिर क्या हो क्या होगा, क्या किया जाएगा। दूसरी सूची का सभी को इंतजार है, लेकिन दूसरी सूची से पहले अब मेवाड़, वागड़ और मारवाड़ के एक बार फिर से कार्यकर्ताओं में जोश और उत्साह फूंकने के लिए jp nadda पहुंचे हैं। भारतीय जनता पार्टी Rajasthan संभाग बैठक उदयपुर, आप तस्वीरों में देख रहे हैं, पीछे एक होर्डिंग, एक फ्लैक्स लगा हुआ। Rajasthan में होने वाले चुनावों को लेकर भाजपा प्रत्याशियों की पहली सूची आ चुकी है, दूसरी सूची पर मंथन किया जा रहा है। जमीनी स्तर पर भी संगठनात्मक और जो संज्ञानात्मक ढांचा है उसको किस तरह से मजबूत किया जाए इसको लेकर के। और ये देखिए तस्वीर, jp nadda मौजूद है, उनके साथ में Rajasthan की पूर्व मुख्यमंत्री vasundhara raje पहुंच गई हैं।
वो उनके साथ में वहां पर आसीन है। और ये देखिए प्रदेशाध्यक्ष सीपी जोशी उनके साथ में, प्रभारी अरुण सिंह वहां पर। रवि हमारे सहयोगी जुड़ चुके हैं। रवि, अब से कुछ क्षण में हम सुन पाएंगे jp nadda को, लेकिन सभी अपने अपने स्थितों जो कुर्सियां हैं उन पर व्यवस्थित हो गए हैं। सीपी जोशी उनके साथ में, vasundhara raje उनके साथ में, अरुण सिंह भी एक ही साथ पैनल में। और यहां से कार्यकर्ताओं के लिए संबोधन, अब संज्ञानात्मक ढांचे को मजबूत कैसे किया जाए वो शुरू होने के लिए रवि अब कम ही समय रह गया।
बिल्कुल बिल्कुल, देखिए jp nadda जो है, जिनका इंतजार था, वो इस संभाग बैठक में जो है पहुंच चुके हैं। पूर्व मुख्यमंत्री vasundhara raje और भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी और इसके अलावा प्रदेश प्रभारी अरुण सिंह जो है वो मंचासीन है, मंच पर मौजूद है। और इस पूरे कार्यक्रम के समन्वयक दामोदर अग्रवाल जो है वो यहाँ पर है।
जी
और ये सबसे अहम जो बात है वो यही है कि ये जो बैठक है जिसमें jp nadda अपना संबोधन भी देंगे, लेकिन उससे पहले jp nadda जो है वो तमाम जो पदाधिकारी पहले चरण में जो तीन डिस्ट्रिक्ट के प्रभारी पदाधिकारी बुलाए गए हैं, जिनमें उदयपुर शहर, उदयपुर देहात, इसके अलावा प्रतापगढ़ और चित्तौड़ के जो पदाधिकारी हैं वो यहाँ पर है। इनके साथ में जो है jp nadda इंटरेक्ट करेंगे, इंटरेक्शन करेंगे।
जी
और जैसा कि मैंने बताया कि अलग अलग विधानसभाओं के प्रभारी, अलग अलग प्रकोष्ठों के प्रभारी और इसके अलावा भी जो अपेक्षित पदाधिकारी हैं जिनको इस बैठक में आमंत्रित किया गया, वो सभी अपना पूरा एक तरीके से कहें तो सारा कुछ वर्कआउट करके कागज पे लेके आए हैं।
हम्म
और वो सारा जो वर्कआउट किया हुआ है उससे jp nadda को सीधे अवगत कराएंगे कि किस तरीके की तैयारियां उनके इलाकों में हैं, अभी तक किस तरीके से उन्होंने काम किया है और आगामी दिनों में उनके लिए क्या निर्देश हैं, ये भी इस बैठक में तय होंगे।
हम्म
जिसके बाद पार्टी एकजुटता के साथ, पूरी संवेदनशीलता के साथ चुनावों में जाएगी और जो भी प्रत्याशी चयन किया जाएगा पार्टी आलाकमान के द्वारा, उसके लिए बिना किसी लाग लपेट के, बिना किसी विरोधाभास के, बिना किसी विवाद के हर कार्यकर्ता, हर पदाधिकारी कार्य करेगा।
हम्म
तो ये जो ये जो चीजें हैं ये इन, इन बैठकों का प्रमुख आधार है। अभी पहले चरण की बैठक जो है, जिसकी सीधी तस्वीरें हमने हमारे दर्शकों तक पहुंचाई, ये शुरू हो चुकी है।
हम्म
और अब इस बैठक में मीडिया की एंट्री जो है वो नहीं रहेगी, क्योंकि पूरी बैठक एक तरीके का इंटरेक्शन सेशन है।
हम्म हम्म
हर विधानसभा, जो तीनों डिस्ट्रिक्ट जो पहले चरण में है, उनकी सारी जो विधानसभाएं हैं उन पर किस तरीके से चर्चा हो, कैसे उन पर काम किया जाए, इसको लेकर चर्चा होगी।
जी
और सबसे खास देखिए आप कि जो प्रमुख पदाधिकारी हैं, प्रदेश प्रभारी अरुण सिंह, सीपी जोशी प्रदेश अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री vasundhara raje, उन्हें इस बैठक में आमंत्रित किया गया है, वो मंच पर है और अब ये बैठक जो है ये पूरी औपचारिक ढंग से शुरू हो चुकी है और करीब डेढ़ से दो बजे तक लंच टाइम से पहले तक ये बैठक जो है वो चलेगी।
हम्म जी हम्म
इसके बाद में सभी एक साथ लंच करेंगे और लंच के बाद में दूसरे सत्र में डूंगरपुर, बांसवाड़ा और राजसमंद के जो पदाधिकारी हैं उनके साथ में बैठक शुरू हो जाएगी।
हम्म ठीक है रवि, शुक्रिया पूरी जानकारी के लिए और साथ जुड़ने के लिए।